दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक हिमांशु और आप देख रहे हैं Teaching Wallah। झारखण्ड TET Kya hai, कौन भर सकता है, किसको मौका मिलेगा, इसके बाद क्या होता है, क्या-क्या पॉसिबिलिटीज है, इस पर एक छोटा सा लेकिन कंप्लीट इंफॉर्मेटिव वीडियो मैं बना रहा हूं। तो इसमें बिल्कुल बेसिक से उनको समझ में आ जाएगा जो लोग नहीं जानते। पहली बात तो दोस्तों आप सब लोग जानते हैं कि जो टीचिंग के लिए अलग-अलग टीईटी एग्जाम्स होते हैं, जैसे सीटेट आपका स्टेट लेवल पर होता है, वैसे ही बहुत सारे स्टेट होते हैं जो अपने लेवल पर टीईटी एग्जाम कराते हैं। टीईटी बोले तो टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट। तो झारखण्ड TET जो है, जिसको JTET या जेएच TET भी बोला जाता है, वो हुआ आपका स्टेट का पात्रता परीक्षा। अब ये पात्रता परीक्षा क्या है, जैसे सीटेट स्टेट लेवल पर हो, सेंट्रल लेवल पर होती है, वैसे ही झारखण्ड झारखण्ड में शिक्षक बनने के लिए होता है। कई राज्य ऐसे होते हैं जो सीटेट को भी अलाउ करते हैं, लेकिन झारखण्ड में सिर्फ और सिर्फ झारखण्ड TET के आधार पर ही आप टीचर बन सकते हैं नए नियम के अनुसार। और झारखण्ड TET आपको क्वालिफाई करना होगा। ये पहले चरण का एग्जाम है, ये भर्ती परीक्षा नहीं है, ये पात्रता परीक्षा एलिजिबिलिटी टेस्ट है। इसके बाद आपको चयन परीक्षा होगी, उस चयन परीक्षा में आप सम्मिलित होंगे और वो उसमें वही सम्मिलित हो सकते हैं जो झारखण्ड TET क्वालिफाई किए हुए रहते हैं, यानी कि जिनके पास ये सर्टिफिकेशन रहता है, तब आप उस चयन परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। जैसे अभी जिस समय पर मैं आपको ये वीडियो बना रहा हूं जुलाई 2024 में, जबकि झारखण्ड TET की आपको परीक्षा आई हुई है और इसके बाद आपको 24,000 के तकरीबन चयन परीक्षा भर्ती भी निकलने वाली है, तो उसके लिए झारखण्ड TET आपको क्वालिफाई करना अनिवार्य है। ठीक है, तो जैक झारखंड करके आप गूगल में सर्च करेंगे तो वेबसाइट भी निकल जाएगा, और जब फॉर्म निकली हुई रहती है तो आपको एक झारखण्ड TET exam 2024 portal जैसे अभी निकला हुआ है तो ये भी रहता है। इस पर मैंने एक सेपरेट वीडियो बना दिया है कि फॉर्म फिलअप आप कैसे कर सकते हैं, एक एक चीज रजिस्टर करके एक एक चीज बना दिया, वो भी आप सेपरेट वीडियो जाके देख सकते हैं। बहरहाल मैं यहां पर आपको बताने वाला हूं कि जो झारखण्ड TET में अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप किसी भी राज्य के हो, कोई दिक्कत नहीं है। यहां पर ऐसा कोई डोमिसाइल नहीं है झारखण्ड TET के लिए। यह जरूर है कि झारखण्ड में टीचर बनने के लिए सीटेट नहीं लगेगा, सिर्फ झारखण्ड TET लगेगा, लेकिन झारखण्ड TET में कोई भी बैठ सकते हैं। तो आप सिर्फ भारत के नागरिक हो, ये अभी लेटेस्ट नियम के अनुसार से है, है ना। और पूरे झारखण्ड में जितने भी टीचर हैं, कहीं पर भी वहां पर आप टीचर बन सकते हैं किसी भी विद्यालय में। उसके बाद बहुत सारे नियम यहां पर बने हैं, जो बेसिक चीजें हैं मैं वो आपको बताते चलता हूं। जो यहाँ की एलिजिबिलिटी है, है ना, एलिजिबिलिटी को बहुत सिंपली आप यहाँ पर समझ जाइए कि अगर आप वन टू फाइव में टीचिए, झारखण्ड TET प्राइमरी यानी कि वन टू फाइव और सिक्स टू एट के लिए होता है। अगर आप झारखण्ड TET में यहाँ पर प्राइमरी में टीचर बनना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत सिंपल सी यहाँ पर प्रावधान है कि आप डीएलएड लेवल की जो भी परीक्षाएं हैं वो आप किए हों प्राइमरी में। प्राइमरी में बीएड अब अलाउड कहीं पे भी नहीं है, तो झारखण्ड में भी नहीं है। डीएलएड लेवल की आप जो है डिग्री किए हो, साथ ही साथ आपका जो है ट्वेल्थ आपका पास हो, ये दो मिनिमम चाहिए आपको पेपर वन के लिए, यानी कि वन टू फाइव में टीचर बनने के लिए झारखण्ड टेट लेवल वन में आपको बैठने के लिए, ठीक है। और जो अगर आप पेपर टू की बात करते हैं, जिसको हम लोग लेवल टू कहते हैं, उसमें आप डीएलएड भी कर किए हुए हो सकते हैं या बीएड भी किए हुए हो सकते हैं, साथ में आपका मिनिमम ग्रेजुएशन चाहिए, ठीक है। यहां पे ट्वेल्थ से काम नहीं चलेगा, मिनिमम ग्रेजुएशन चाहिए। तो ये जो है आपका, इसको भी आपको ध्यान में रखना है डेडिकेटेड होके कि ये दो लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ओके, और मेन जो यहां पर बात है, जो लेटेस्ट यहां पर है कि टीचर जो बनते हैं, पहले जैसे कि आपका मैथ एंड साइंस की पेपर टू की मैं बात कर रहा हूं, लेवल टू की, मैथ एंड साइंस के टीचर बनते हैं अलग, एसएसटी के टीचर बनते हैं अलग, और भाषा के टीचर बनते थे अलग, उसकी अलग से भाषा की परीक्षा होती थी। अब वैसा नहीं होता है। अब अगर मैं एग्जाम के इनके पैटर्न की बात करूं तो झारखण्ड का जो एग्जाम पैटर्न है वो किस प्रकार से है, वो एक बार मैं आपको यहां पर दिखा देता हूं, ठीक है। बहुत सारे नियमावली है जिनको संशोधन के बाद यहां पर ये लोग बता रहे हैं। तो जो अभी प्रावधान उनका है एग्जाम पैटर्न का, अगर आप झारखण्ड टेट लेवल वन के लिए आप बैठ रहे हैं तो झारखण्ड टेट लेवल वन में आपको सीडीपी जो है चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी, वो आपको यहां पर तीस नंबर का आएगा। उसके बाद आपका जो लैंग्वेज पेपर है उसमें क्या है, भाषा वन और भाषा टू। भाषा वन में आप हिंदी पंद्रह और इंग्लिश पंद्रह, ये एक सेट है। या दूसरा वाला देखिए यहां पर क्या आता है, एक तो आपका क्या हो गया हिंदी और अंग्रेजी में हिंदी पंद्रह और इंग्लिश पंद्रह, भाषा वन की मैं बात कर रहा हूं। या दूसरा आप भाषा वन में ले सकते हैं उर्दू पंद्रह और साथ ही साथ इंग्लिश पंद्रह। तो हिंदी और इंग्लिश का कॉम्बिनेशन या उर्दू और इंग्लिश का कॉम्बिनेशन पंद्रह पंद्रह नंबर का भाषा वन में आप ले सकते हैं, जो तीस नंबर का आपका होगा, वो आपको फॉर्म भरते समय चूज करना पड़ेगा। और ऐसे ही भाषा टू में बहुत सारी भाषाएं हैं, आंचलिक भाषाएं हैं, जिसमें हिंदी और इंग्लिश भी शामिल है। तो आप ऊपर में वही दो कॉम्बिनेशन है, हिंदी अंग्रेजी और उर्दू अंग्रेजी, लेकिन भाषा टू में कोई एक लैंग्वेज आपको लेना है। आप चाहे एडिशनली हिंदी ले लो, इंग्लिश ले लो, या जो भी आंचलिक भाषा ले लो, उसमें डायरेक्ट तीस नंबर की परीक्षा होगी। तो मान लीजिए मैं यहां पर हिंदी और अंग्रेजी से देता हूं और यहां पर हिंदी लेता हूं, तो वहां पर मेरी हिंदी हिंदी पंद्रह इंग्लिश पंद्रह की परीक्षा होगी और इधर हिंदी तीस की परीक्षा होगी। फिर वहां पर अगर मैं बात करता हूं तो ईवीएस को लेवल वन से हटाकर वहां पर जनरल स्टडीज लिख दिया गया है, मतलब ईवीएस के साथ साथ आपको झारखण्ड जी के और थोड़ी इधर जनरल क्वेश्चंस भी पूछे जाएंगे। तो कुल डेढ़ सौ नंबर का होगा और इसमें ओएमआर शीट पर ही परीक्षा की बात है, साथ ही साथ कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी जैसा नॉर्मली सीटेट का रहता है। वही अगर आप पेपर टू की बात करते हैं तो उसमें सीडीपी तीस नंबर, लैंग्वेज का ठीक वैसा ही चलेगा सेम भाषा वन और भाषा टू में। और गणित विज्ञान और एसएसटी के टीचर के लिए गणित विज्ञान अगर आपका है तो साठ नंबर का आपका मैथ एंड साइंस का एग्जाम होगा। और अगर आप एसएसटी के टीचर हैं तो एसएसटी का 60 नंबर का एग्जाम होगा। अगर आप भाषा के टीचर हैं तो भाषा का अलग से एग्जाम नहीं होगा, मैथ एंड साइंस या एसएसटी में से कोई एक आपको चूज करना पड़ेगा, उसी का आपको एग्जाम होगा, कुल 150 नंबर का होगा। बहुत विस्तृत सिलेबस इसका नहीं दिया रहता है, लेकिन सीटेट के ही सिलेबस को आप बेस मान सकते हैं। फिलहाल के लिए कोई ऐसी बहुत डिटेल सिलेबस इन्होंने नहीं निकाली है, ठीक है। तो ये पूरा पूरी एलिजिबिलिटी रहता है। और इसके बाद जो है, है ना, इसको यहाँ पर जितने भी इनकी यहाँ पर आप अगर क्वालिफाई कर जाते हैं तो आप आगे झारखण्ड में जाके जो है टीचर बन सकते हैं और अपने इनकी चयन परीक्षा में आप शामिल हो सकते हैं। तो झारखण्ड TET का सर्टिफिकेट आपको मिल जाएगा, फिर चयन परीक्षा होगी, उस चयन परीक्षा में आप बैठोगे तब आप टीचर बनोगे। तो यह झारखण्ड TET का एक बेसिक प्रारूप होता है जिसमें कि आप सब लोग अप्लाई कर सकते हो। अब ये झारखण्ड TET का प्रारूप है, वैसे ही जो चयन परीक्षा होगी उसका अपना प्रारूप होगा, उसके अपनी कुछ एलिजिबिलिटी होंगी जिसमें कि झारखण्ड TET होना अनिवार्य होगा, उस आधार पर आप अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों ये झारखण्ड TET की बेसिक इंफॉर्मेशन मैं बता दूं। और अभी झारखण्ड TET का अप्लाई हो रहा है, अभी फॉर्म फिलअप हो रहा है, जिस समय पर मैं ये वीडियो बना रहा हूं अभी झारखण्ड TET का फॉर्म फिलअप हो रहा है और इसकी सितंबर में एग्जाम होने की भी संभावना है। तो जो लोग अप्लाई करना चाहते हैं कर सकते हैं, यहाँ पर सितंबर 2024 में। तो जो लोग अप्लाई करना चाहते हैं वो लोग अप्लाई कर सकते हैं और अपनी तैयारी कर सकते हैं। झारखण्ड TET के बारे में मैं आपको बता देता हूं कि ये बहुत अच्छे लेवल पर एग्जाम अभी शुरू हुआ है, बहुत सालों बाद से अभी शुरू हुआ है और अभी ये हर साल ये परीक्षाएं होंगी ऐसा कहा जा रहा है। तो ये एक बड़ा लेवल है सब लोगों के लिए, जैसे बिहार में सबके लिए ओपन है तो यहाँ पर भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए तैयारी Teaching Wallah यूट्यूब चैनल पर आप लोग कर सकते हैं। मैं खुद Teaching Wallah यूट्यूब चैनल पर 10 बजे दिन में झारखण्ड TET के लिए पढ़ाना शुरू कर रहा हूं, तो वहां पर भी आप पढ़ सकते हैं। Teaching Wallah टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं। मेरा खुद का जो CDP by Deepak sir Telegram group है उसमें आप जुड़ सकते हैं, जिससे कि आपको बाकी नोटिफिकेशंस आपको मिले। और pw के ऐप पर आप जाकर डेडिकेटेड बैचेस भी देख सकते हैं। जैसे फिलहाल के लिए अगर हम बात करते हैं तो झारखण्ड TET की हमने सेपरेट बैच लॉन्च की है, लेवल 1 की है ना, और लेवल 2 की। अगर आप देखोगे एक एक बैच आपको यहाँ पर दिख जाएगा। झारखण्ड TET का आपको लेवल 1 का बैच यहाँ पर है, लेवल 2 मैथ साइंस या लेवल 2 एसएसटी जो भी आप चूज करना चाहते हो वो है। कॉम्बो भी है, level 1 plus level 2 math science and level 1 plus level 2 SST। तो ये भी आप परचेज कर सकते हो pw के ऐप पर जाके, या टीचिंग महापैक परचेज कर सकते हो जिसमें सभी बैचेज होंगी। तो ये आपके लिए झारखण्ड TET से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन हुई। Thank you very much. उम्मीद करता हूं एक बेसिक जानकारी आपको इसमें मिली होगी, और कोई डाउट हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। Thank you very much, bye bye, जय हिंद।